नमस्कार विद्यार्थियों, देखिए सेट बी है अर्धवार्षिक परीक्षा जो आज आप लोग देने वाले हैं। 8 दिसंबर का ये आपका पेपर है संस्कृत का, जो वो पूरा सॉल्यूशन के साथ सेट बी का अभी आपको मिलने वाला है। सभी स्टूडेंट्स इन प्रश्नों को देखिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से नोट कर लीजिएगा और पढ़कर जाइएगा, क्योंकि ये प्रश्न आपके पेपर में आपको देखने को मिलने वाले हैं। पूरा संस्कृत का पेपर रहेगा आपका, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ बताऊंगा, जल्दी से आप बिना देर किए इन सभी प्रश्नों को नोट करेंगे स्टूडेंट्स। देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन पेपर संस्कृत का। देखिए जल्दबाजी में सही से फोटो भी नहीं आ पाया इसका, तो जल्दी से सॉल्यूशन इसका देख लीजिए। रामात पदे विभक्ति अस्ति, तो इसका लगाएंगे पंचमी, और वयम पदे वचनम अस्ति बहुवचनम, पितृणाम पदे विभक्ति अस्ति षष्ठी, और राज्ञी राजनी पदे वचनम अस्ति, तो ये हो जाएगा एक वचनम। सदाचार एवं परमो धर्म अस्मिन् वाक्य अव्ययम अस्ति, तो एव होगा, और अधिलिखितेषु अव्ययम अस्ति, तो यहाँ पर जो अव्यय है देख लीजिए पूरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन। जो जो दोस्त आ गए हैं सभी को शेयर कर दो। आपका अर्धवार्षिक पेपर सेट बी का पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर बता रहा हूँ। तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कदा। आगे देखिएगा, पिबामि इत्यस्मिन् पदे वचनमस्ति, तो एक वचनम। भवेताम इत्यस्मिन् पदे धातु अस्ति, भू हो जाएगा। गच्छन्ति इत्यस्मिन् पदे लकार अस्ति, तो इसमें लट लकार, और लिट लकार उदाहरणमस्ति, तो ये हो जाएगा पठिष्यति। और प्रचार्य में उपसर्ग है प्रा। और, और अगला क्वेश्चन है अवतार पदे उपसर्ग अस्ति, तो अ उपसर्ग आपका होगा। आगे हम बात करें क्वेश्चन नंबर आपका रहेगा तीसरा वाला। प्रश्न नंबर तीन देखिएगा, यहाँ पर आपको जोड़ी मिलाना है। देखिए मनोरथ का जो संधि विच्छेद आप करोगे या संधि का नाम बताओगे तो इसमें विसर्ग संधि आप बताओगे। द्विगु समास की हम बात करेंगे तो यहाँ पर तिरुभुवनम हो जाएगा, और हिमालय की बात करेंगे तो दीर्घ संधि से मिलाएंगे, और लंबोदर को आप मिलाओगे बहुरी समास से, और हरीम वंदे को आप मिलाओगे हरीम वंदे से, और दीनाय दानम को मिलाओगे दीन दानम, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ये फोर्थ वाला है, तो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर कत्वतु प्रत्यय का उदाहरण बताना है। तो क्या होगा, पठितवान, पठितवान आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आदाय में प्रत्यय बताना है, तो आदाय में जो होगा वो ल्यप्य प्रत्यय होगा।
अगला क्वेश्चन, बाला में आपका टाप प्रत्यय होगा और अत्र जीवितम कीदृशम जातम, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? दुर्वहम हो जाएगा, दुर्वहम, ठीक है। और यहाँ पर सर्वदा सर्वकार्येषु का बलवती, तो इसका आंसर बुद्धि होगा आपका। और पिता पुत्राय बाल्ये किम यश्यति, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा आपका? वो हो जाएगा विद्याधनम, विद्याधनम आपका उत्तर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर शुद्ध अशुद्ध वाक्य बताना है, तो कह रहा है कि दानव का विलोम पद मानवाय होगा, तो यहाँ पर क्या लिख दोगे? आम, है ना। तो यहाँ पर मैं निशान लगा के बता दूंगा आपको। आम्रम का पर्यायवाची रसालम है, सत्य मतलब आम। और विशाल ग्राम इत्यस्मिन् पदयो ग्राम विशेषणम अस्ति, तो इसका लिखोगे ना। और मधुराणि गीतानि इत्यस्मिन् पदयो गीतानि विशेष्यम अस्ति, तो इसका गीतानि विशेष्य बिल्कुल इसमें आम लिखेंगे आप, ठीक है। और सूर्य पदस्य पर्यायवाची हिमकर अस्ति, हिमकर ना। और जलम पदस्य विलोम निरग, तो इसका भी क्या होगा? ना, है ना, लिख कर आइएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बाकी क्वेश्चन के आंसर, ये पूरा क्वेश्चन पेपर आपको बता देता हूँ। इन्हीं क्वेश्चनों को आप पढ़कर जाएंगे और अच्छे से करके आएंगे, क्योंकि ये जल्दबाजी में पीडीएफ बनाया गया है तो सही से नहीं बन पाया है, पर आपको समझ ज़रूर आ रहा होगा, ठीक है। देख सकते हैं इस क्वेश्चन पेपर को आप, गलती किसी प्रकार की आपको नहीं करना है। अवकाश का प्रार्थना पत्र है, ये आपका अपठित गद्यांश है, निबंध है, देख सकते हैं आप, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स, आगे हम बात करते हैं अन्य वीडियोस के माध्यम से जब आपका पेपर रहेगा। ये पेपर देकर आओ तो बताना कैसा आपका पेपर जाए।